तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको आपको 10 ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स दिखाने वाला हूँ। साउथ अफ्रीका वर्सेस अफगानिस्तान यानी S A versus A F G के बीच के मैच की। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया था, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और ऑफकोर्स अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो नीचे भी क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है और साथ ही साथ आप माई टीम पर जाके भी क्रिएट टीम कर सकते हैं। और इनफैक्ट यहाँ से मल्टीपल्स टीम बनाना थोड़ा आसान है। तो देख सकते हैं मैं कि ऑलरेडी 10 टीम्स वहाँ पे जाके बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं सभी टीमें आपको प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ। किस किस को आपको ले सक लेना है, किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ये भी मैं आपको बताऊँगा। तो दोस्तों ऑफकोर्स वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लीजिए। साथ ही साथ दोस्तों इससे पहले कि आप वीडियो में पूरी तरह से खो जाए, आपसे रिक्वेस्ट एक और करूंगा कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए ताकि मुझे मोट-, मैं मोटिवेट हो सकूँ और, और भी आपको ज़्यादा टीमें दे सकूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। My team पर क्लिक करके पहली टीम को आपको दिखा देता हूँ। पहली टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर दो कीपर शानदार फॉर्म में हैं जिनको लेना काफ़ी ज़रूरी है, वो है क्विंटन डिकॉक और हेनरिक क्लासेन। हालांकि पिछले 2-3 इनिंग से हेनरिक क्लासेन का बल्ला थोड़ा शांत हो चुका है, लेकिन ये दोनों कीपर काफ़ी खतरनाक रूप में रूप से world cup में खेल रहे हैं, तो इसीलिए इन दोनों को लेना ज़रूरी है। गुरबाज का परफॉर्मेंस इतना खास नहीं है, लेकिन इनको भी ज़्यादा टीमों से दूर नहीं रख सकते, तो इसीलिए मैं इनको भी यहाँ पर शामिल कर लूँगा। ऑफकोर्स अगर क्विंटन डिकॉक क्लासन के बाद सबसे ज़्यादा अगर कोई फॉर्म में तो वैन डर दुसेन है, इनको भी मैं इस टीम में लूँगा। आर शाह और एच शाहिदी इस तरह से यहाँ पर, अ, और आई जादरान जिन्होंने लास्ट मैच में 100 लगाया था, तो इनको भी हम ड्रॉप नहीं कर सकते, तो यहाँ पे उनको भी ले लूँगा। पहली टीम मेरी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बनने वाली है। मार्करम भी है, ओमर जाई जो कि हर मैच में बढ़िया परफॉर्म करते जा रहे और, अ, साथ ही साथ, अ, मार्को जानसन, इस तरह से तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर भी मैंने ले लिए। और आखिर में एक ही ऑप्शन बचा था गेंदबाजी के लिए, तो राशिद खान को हम ड्रॉप नहीं रख सकते ज़्यादा टीमों में, तो इसीलिए यहाँ पर मैं उनको इस टीम में शामिल करूँगा। अगर आप चाहे तो कगिसो रबाडा को भी आप ले सकते हैं, और भी ऑप्शन है उनमें से भी चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है राशिद खान के लास्ट मैच में अगर आपने बैटिंग देखी हो तो काफ़ी खतरनाक, उन्होंने 18 गेंदों में 36 रन बनाए थे दोस्तों, जो कि ज़बरदस्त इनिंग थी, तो इसीलिए यहाँ पर उनको लूँगा। इसके डिकॉक को कैप्टन और जादरान को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अ, दोनों काफ़ी खतरनाक फॉर्म में है और अच्छे से खेल रहे हैं। अ, अगर आप सिर्फ उल्टा करना चाहें तो उल्टा कर सकते हैं, लेकिन ऑफकोर्स कोई मुझे नहीं लगता उल्टा करना चाहेगा। अ, क्विंटन डिकॉक को छोड़ के जादरान को कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाएगा, तो यहाँ पर इसी तरह से रखेगा। और अगर आप ज़्यादा टीमें बनाते हैं तो आप, अ, कहीं ना कहीं उन उल्टा भी कर सकते हैं ताकि ज़्यादा फ़ायदा हो। ग्रैंड लीग हो, स्मॉल लीग हो, बड़ी लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज करते हैं। दूसरी टीम हमें देखनी है।
दूसरी टीम की बात करूँ तो कॉन्टन डिकॉक और हेनरिक क्लासेन दोनों को ही इस टीम में लूँगा। ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि गुरबाज इतना कुछ खास कर नहीं पा रहे, उन्होंने आठ एक जो सात आठ इनिंग खेले उसमें से दो ही इनिंग अच्छी खेल पाए, इसके अलावा कुछ खास नहीं है, तो इसीलिए उनको ड्रॉप कर रहा हूँ ताकि हमारे पास एक ऑप्शन बढ़ जाए। Are van der Dussen है, आर शाह है और एच शाहिदी और आई जादरानी, इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समैन मेरे पास है। मरक्रम, ओमरजाई और जॉनसन, फिर से यहाँ पर मेरे पास तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर है। और जैसे कि मैंने एक बल्लेबाज कम किया है, मतलब कीपर कम किया, तो कगिसो रबाडा को हम ज़रूर ले लेंगे, इनको भी मतलब दूर रखना थोड़ा नुकसानकारक हो सकता है, तो इसीलिए यहाँ पर उनको भी मैं इस टीम में शामिल कर लूँगा। मतलब ये टीम पिछली तो मजबूत थे ही, लेकिन ये टीम उससे भी मजबूत आप कह सकते हैं। वैंडर दुसेन को कैप्टन और आर शाह को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप दोनों के साथ जा सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप उल्टा करना चाहें तो उल्टा भी कर सकते हैं, शाह को कैप्टन और दुसेन को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन इसी तरह से रखना ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है। और अगर आप फिर से बता दूं, ज़्यादा टीमें बनाते हैं तो उल्टा भी कर सकते हैं किसी और टीम में। अभी फ़िलहाल ये टीम ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं और तीसरी टीम हमें देखनी है। तीसरी टीम में थोड़ा अब मैं यहाँ से रिस्क लेना शुरू कर रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सिर्फ कॉन्टन डिकॉक को मैं ले रहा हूँ, हेनरिक क्लासेन को यहाँ पर ड्रॉप कर रहा हूँ, लेकिन इसके वजह से हमारे पास फिर से कुछ ऑप्शन ज़्यादा होने वाले हैं। ऑफकोर्स डेविड मिलर को मैंने अभी तक नहीं लिया था, उनको लूँगा, are van der Dussen को लूँगा, आर शाह को लूँगा, उसके अलावा भी शाहिदी और जादरान भी मेरे पास ऑफकोर्स है। उसके बाद ऑलराउंडर में ज़्यादा ऑप्शन नहीं है आपके पास, सिर्फ मार्कम, ओमरजाई और जा मार्को जॉनसन ही है। ले एक और ऑप्शन है मोहम्मद नबी का, लेकिन उनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक कहूँगा मैं, ज़्यादा अच्छा भी नहीं, ज़्यादा ख़राब भी नहीं कहूँगा, तो इसीलिए उनको अभी फ़िलहाल इस टीम में तो नहीं लूँगा। केशव महाराज और आदि राशिद खान तीन दोनों अच्छे गेंदबाज भी है और ज़रूरत पड़ने पर अच्छी बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को साथ में मैंने ले लिया है। अब जादरान को कैप्टन और केशव महाराज को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। हो सकता है दोस्तों ये ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करे तो ये टीम आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकती है, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। कुल मिला के अगर देखेंगे तो ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है और इस टीम का कैप्टन जादरान और केशव महाराज को बनाया, लेकिन ये टीम मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा। एक मिनट माफ़ कीजिएगा दोस्तों, तो यहाँ पर ये टीम ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए थोड़ी रिस्की है तो ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा, फिर भी अगर आपको लगता है तो आप ज़रूर यूज कर सकते हैं। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं। चौथी टीम हमें देख लेनी है।
चौथी टीम में इससे भी ज़्यादा मैं रिस्क लेने जा रहा हूँ, क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप करके और गुरबाज को भी ड्रॉप करके मैं सिर्फ हेनरिक क्लासेन को ले रहा हूँ। दोस्तों एक बात जरूर कहूँगा, ऐसा नहीं कि क्विंटन डिकॉक या फिर गुरबाज हो हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, और अगर उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस भी किया तो हम काफ़ी जगहों पर दोनों को तीनों को साथ में भी ले रहे और कई जगह पे हमको ऐसा भी करना पड़ने वाला। क्लासेन को यहाँ पर ले ले रहा हूँ, उसके बाद वैन डर दुसेन, are Shah, Shahidi, I Zadran, इस तरह से ज़बरदस्त यहाँ पर टीम मैंने सिलेक्ट की है। फिर से बता दूं, बैटिंग में मेरे पास वैंडर दुसेन, are Shah, Shahidi और आई जादरान चारों अच्छे खासे बैट्समैन फिर से मौजूद है। कुल मिला के टीम काफ़ी अच्छी होने वाली है। उसके बाद ऑलराउंडर्स की बात करूँ तो यहाँ पर मेरे पास मरक्रम है, ओमर जाई और जॉनसन फिर से रहने वाले हैं जो कि बेस्ट है ऑलराउंडर्स की बात करूँ तो। बात करें गेंदबाजी की तो केशव महाराज है, लुंगी इंगिडी है और मुजीबुर को ले रहा हूँ। यहाँ पर मैं राशिद खान को भी ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि राशिद खान की अगर बात करें ना तो हर मैच में मतलब बंदा विकेट्स ले रहा है, लेकिन इक्का दुक्का एक हाथ विकेट ले रहा है, अपने नाम के अनुसार उनके गेंदबाजी नहीं हो पा रही, तो कहीं ना कहीं उनको भी आप ड्रॉप करें तो इतना मुझे ज़्यादा नुकसान नज़र नहीं आ रहा। फिर भी अगर आपको लगता है तो आप उनको फिर से ले भी सकते हैं। तो ऑफकोर्स ये टीम भी अच्छी खासी है, तो इस टीम को भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। तो कैप्टन की बात करूँ तो यहाँ पर क्लासेन को मैं ले रहा हूँ अकेले को, तो यहाँ पर मैं उन्हीं के साथ जाऊँगा एज अ कैप्टन, क्योंकि अगर अच्छा कर जाते हैं तो ग्रैंड लीग जिता सकते हैं और अच्छा नहीं करते तो वैसे भी आप ग्रैंड लीग या फिर कोई भी लीग हारने ही वाले। तो इसलिए यहाँ पर ये टीम मैं थोड़ी ज़्यादा रिस्की कहूँगा और इस टीम को सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा। कुल मिला के अच्छी टीम है, इसे क्लोज करते हैं। और पांचवी टीम देखनी हमें। पांचवी टीम में मैं अब सिर्फ और सिर्फ क्विंटन डिकॉक को लूँगा, उसके अलावा किसी और को नहीं लूँगा। उसके बाद वैंडर दुसेन और जादरान दो ही यहाँ पर बल्लेबाज लूँगा और उसके बाद मोहम्मद नबी, मरक्रम, ओमर जाई, जैनसन चारों ऑलराउंडर मेरे पास रहने वाले जो कि बेस्ट है और आप उन चारों को लेते तो और भी ज़्यादा फायदा करा के दे सकते हैं। उसके बाद केशव महाराज, कगिसो रबाडा, नवीन उल हक, मतलब नवीन उल हक को भी आप अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते दोस्तों, इनको भी कहीं ना कहीं लेना ज़रूरी है। और उसके बाद भी मैं एन अहमद को लूँगा, इनको प्रीफर दूंगा क्योंकि दोस्तों ये भी बंदा काफ़ी बढ़िया है और विकेट्स निकाल सकता है, तो इसलिए इनको भी कहीं ना कहीं लेना ज़रूरी है। ज़्यादा टीमों में मैं नहीं ले पाया इनको, लेकिन आप अगर ज़्यादा टीमों में लेना चाहे तो ले सकते हैं। मार्को जॉनसन को इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, तो वही वाइस कैप्टन मैं केशव महाराज को बनाने जा रहा हूँ। अगर आपको लगता है केशव महाराज अच्छा ऑप्शन नहीं है तो आप किसी और को भी बना सकते हैं, कगिसो रबाडा को भी बना सकते हैं।
लेकिन मुझे लगता है केशव महाराज को रहने देना बेटर रहेगा। हो सकता है मतलब भारत में है तो हो सकता है ज़्यादा बढ़िया गेंदबाजी कर ले, तो इसीलिए यहाँ पर ऐसा कर सकते हैं। उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, लेकिन ना करे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। फिर भी आप कर सकते हैं। इस टीम को मैं ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए ही सजेस्ट करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन स्मॉल लीग के भी लिए भी इतनी बुरी टीम नहीं है जितनी मतलब आपको लग रहा है, तो आप अगर चाहे तो यूज कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं। एक छठी टीम हमें देखनी है। छठी टीम की अगर बात करूँ तो यहाँ पर मैं क्विंटन डिकॉक और गुरबाज दोनों को साथ में ले रहा हूँ। हाँ, मैं बता दूं दोस्तों, आपको ग्रैंड लीग जिताने के लिए मैं हर एक वो ऑप्शन आपको देना की कोशिश करता रहता हूँ जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सके। मतलब आप ग्रैंड लीग जीतना चाहते हैं तो आपको कुछ ना कुछ चेंजेस करते करके ही टीमें लगानी होती है, जिसमें से एक आध कॉम्बिनेशन अगर सक्सेस हो जाता है तो आपको ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। तो इसीलिए इस तरह से मैं करता रहता हूँ। बात करें बैटिंग की तो David Miller, van der Dussen, R Shah, Zadran, Shahidi, इस तरह से मेरे पास पांच बल्लेबाज है जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं। उसके बाद मेरे पास मरक्रम, उमरजाई और मार्को जॉनसन, इनको मैंने मोस्टली कहीं पे छोड़ा नहीं है। अगर आप चाहे तो कि, किसी जगह पे छोड़ना चाहे तो आप ज़रूर छोड़ सकते हैं। इसके अलावा गेंदबाजी में एक ही ऑप्शन था तो एन अहमद के साथ ही जाऊंगा मैं, बाकी किसी और के साथ नहीं जाऊंगा। और यहाँ पे भी अगर आपको लगता है कि दूसरे किसी गेंदबाज के साथ जाना चाहिए तो आप ज़रूर जा सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है यहाँ पे इस तरह से भी रखना ज़रूरी है। अब एक बात और बताऊँ, गुरबाज पिछले कुछ मैचेस से फेल ज़रूर हो रहे, लेकिन ऐसा नहीं कि वो इस बार भी फेल ही होंगे। हो सकता है अफ्रीका के सामने ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करें, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर कैप्टन ही उनको बना दिया है और मार्को जॉनसन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप दोनों के साथ जा सकते हैं। अगर आप चाहें तो मार्को जॉनसन को कैप्टन और गुरबाज को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन मैं गुरबाज को भी कहीं ना कहीं कैप्टन बनाना चाहता हूँ। अगर अच्छा खेल जाते हैं तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको होगा, क्योंकि काफ़ी कम लोग रहेंगे इन पर भरोसा करने वाले, और अगर आप करते हैं तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसीलिए इस टीम को भी मैं ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, दोनों लीगों के लिए ये टीम, बड़ी लीग के लिए भी सजेस्ट करूंगा, दोनों लीगों के लिए ये टीम काफ़ी अच्छी रहेगी। चलिए दोस्तों, इस टीम को क्लोज करते हैं। सातवीं टीम हमें देख लेनी है। सातवीं टीम की अगर बात करूँ तो फिर से क्लासेन, गुरबाज और अखिली को इस टीम में ले रहा हूँ। क्विंटन डिकॉक को मैंने यहाँ पर ड्रॉप कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, अखिली को भी एक आध टीम में रखिएगा, हो सकता है अच्छा कर जाए, नहीं भी रखना चाहे तो आप चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद ततिम ततिंदा बउमा, वैंडर दुसेन, आर शाह, शाहिदी और जादरान, पांच से मेरे पास बल्लेबाज है। बहुमा को भी इस टीम में शामिल कर ले रहा हूँ, क्योंकि रिस्क लिया जाए तो पूरी तरह से लिया जाए ऐसा मैं सोच रहा हूँ। मरक्रम और मार्को जॉनसन दो ऑलराउंडर रखूँगा। यहाँ पर जजई को यहाँ पर ड्रॉप कर रहा हूँ, उमर जई को माफ़ कीजिएगा। और यहाँ पर एक ही गेंदबाज का ऑप्शन था तो मुजीब को मैं इस टीम में ले रहा हूँ, ताकि अगर ये भी अगर अच्छा परफॉर्मेंस करे तो यहाँ पे आपको ज़्यादा फायदा हो जाए। काफ़ी ज़्यादा अलग टीम है। आर शाह को कैप्टन, टी बाउमा को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप दोनों के साथ जा सकते हैं और काफ़ी कम लोग रहेंगे जो इन दोनों पर भरोसा करेंगे और सच में अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते हैं तो ग्रैंड लीग आपकी पक्की है दोस्तों। तो ऑफकोर्स ये टीम मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा। ऑफकोर्स आप देख ही रहे काफ़ी ज़्यादा रिस्क मैंने ले लिया है, तो इसीलिए सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। हाँ, अब एक बात और बताना चाहूँगा, टी बाउमा अगर आप 10 से ज़्यादा टीमें बनाते हैं तो कहीं ना कहीं ज़रूर कैप्टन बना दीजिएगा, वो दुर्ग का इक्का साबित हो सकते हैं, ओपनिंग के लिए आते हैं और सच में अगर अच्छा कर जाते हैं तो आपको ग्रैंड लीग ज़रूर जिता सकते हैं। तो इसीलिए इनको कहीं ना कहीं कैप्टन ज़रूर बना लीजिएगा। मैं नहीं बना पा रहा हूँ, 10 टीमें में ऑलरेडी मेरे पास काफ़ी बड़े बड़े अच्छे अच्छे प्लेयर है कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए। ऑफकोर्स ये टीम सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज कीजिएगा। इस टीम को क्लोज करते हैं। आठवीं टीम हमें देखनी है। आठवीं टीम की बात करूँ तो सिर्फ और सिर्फ गुरबाज के साथ जा रहा हूँ। हो सकता है यही अच्छा परफॉर्मेंस करे, डिकॉक और क्लासन दोनों अच्छा ना करे, तो इसलिए ये टीम भी आपको ऐसे भी लगाना ज़रूरी है। हाँ, आप सोचिए आपके पैसे डूब भी सकते हैं, लेकिन अच्छा हो जाता है तो आप जीत भी सकते हैं। उसके बाद David Miller, van der Dussen, R Shah और जादरान, इस तरह से 4 बैट्समैन मेरे पास है। मरक्रम और मार्को जॉनसन दो ही ऑलराउंडर रखूंगा। और इसके बाद गेंदबाजी में मेरे पास 4 ऑप्शन बन गए हैं, क्योंकि मैंने काफ़ी जगह पे कटौती की है। कगिसो रबाडा, रशीद खान, लुंगी इंगिडी और मुजीबुर रहमान। तो इस तरह से यहाँ पर चारों अच्छे खासे गेंदबाजों को मैंने शामिल कर लिया और राशिद खान को भी वापस मैंने ले लिया है, क्योंकि काफ़ी मतलब ज़बरदस्त है ये प्लेयर, तो इसे हर, इनको हर जगह पे हम नहीं ड्रॉप कर सकते, तो क्योंकि कभी भी खतरनाक परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो मरक्रम को कैप्टन और राशिद खान को ही वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि ये भी बंदा काफ़ी बढ़िया है। उल्टा करना चाहे तो आप उल्टा भी कर सकते हैं, राशिद को कैप्टन और मरक्रम को वाइस कैप्टन, क्योंकि इनको बल्लेबाजी आती है दोस्तों, कम से कम 7-8 बॉल तो मिल ही जाते हैं, और अगर गेंदबाजी भी पूरे 10 ओवर डालते हैं। मरक्रम की बात करूँ तो इनको बल्लेबाजी ज़रूर आती है, लेकिन गेंदबाजी का फिक्स नहीं है, तो इसीलिए उल्टा भी करना चाहे तो आप कर सकते हैं। ये टीम भी आपको ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए सर ज़रूर सजेस्ट करूँगा, आप लगाएंगे तो बेहतर है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए ये भी टीम मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। फिर भी अगर आपको लगता है लगानी है तो आप लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और नौवीं टीम हमें देख लेनी है। अब नौवीं टीम की बात करें तो क्विंटन डिकॉक, क्लासेन और गुरबाज, फिर से तीनों को साथ में ले रहा हूँ। हो सकता है आज ये तीनों भी अच्छा परफॉर्मेंस करें, तो तीनों भी हमारे पास होना चाहिए, ये भी एक कॉम्बिनेशन हमारे पास ज़रूर होना चाहिए, तो इसीलिए यहाँ पर ले रहा हूँ। टी बाउमा, आर शाह और जादरान, थोड़ी अलग बल्लेबाजी यहाँ पर लेना जा रहा हूँ, क्योंकि वांदर दुसेन को हर टीम में हम लेते ही जाएंगे, लेते ही जाएंगे, और वो अगर फिर से अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करे तो हमें काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो ये भी एक अलग कॉम्बिनेशन हम यूज कर सकते हैं। मरक्रम ओमरजाई और जैनसन, फिर से तीनों ऑलराउंडर हम ले लेंगे। और इस बार मैं गेंदबाजी में अगर देखेंगे तो केशव महाराज और राशिद खान को ही रखूँगा, बाकी किसी और को नहीं रखूँगा। फिर भी अगर आप चेंजेस करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। तो कुल मिला के टीम तो मुझे काफ़ी बढ़िया लग रही है। ओमरजाई को कैप्टन और मरक्रम को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। अगर आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं, उल्टा भी कर सकते हैं। मरक्रम को कैप्टन और ओमरजाई को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। कुल मिला के टीम अच्छी है। मुझे तो लगता है कि ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, सभी लीगों के लिए अच्छी है, लेकिन फिर भी आप सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं और दसवीं और आखिरी टीम हमें देख लेनी है। दसवीं और आखिरी टीम की बात करूँ तो मैं ये भी काफ़ी मजबूत टीम बनाने वाला हूँ। डिकॉक और क्लासेन को दोनों को ही लूँगा। मैं गुरबाज को फिर से ड्रॉप करूँगा। डेविड मिलर, वैंडर दुसेन, शाहिदी और जादरान, चार ही बल्लेबाज यहाँ पर रखूँगा। आर शाह को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है क्योंकि मैं चेंजेस करते रहना चाहता हूँ, तो इसीलिए मरक्रम, ओमरजाई और जॉनसन ये तीनों मेरे पास कॉन्स्टेंटली काफ़ी टीमों में रहे। एक हाथ दो टीमों में ही मैंने उनको ड्रॉप किया है। रबाड़ा और राशिद खान दोनों फिर से मेरे पास रहने वाले हैं और इस बार काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनी है। और दोस्तों राशिद खान को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ क्योंकि ये भी बंदा ज़बरदस्त है। वैंडर दुसेन को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है। राशिद खान को इसलिए क्योंकि मैंने लास्ट मैच में उनके बल्लेबाजी देखी, काफ़ी खतरनाक शॉट्स खेलते हैं और अच्छे चौके छक्के लगाते हैं, तो ये भी एक ऑप्शन है। और दस ओवर हंड्रेड परसेंट डालते हैं तो वहाँ पर भी अगर दो चार विकेट्स ले लेते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सकते हैं। तो इसीलिए इनको भी कहीं ना कहीं कैप्टन और वाइस कैप्टन लगाना ज़रूरी है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर कैप्टन लगाया। हाँ, अगर आप चाहे तो वैंडर दुसेन को कैप्टन और इनको वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है इसी तरह से रखना कॉम्बिनेशन ज़्यादा बेटर रहेगा, आपको ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सकती है। इसके बाद मैं वैंडर दुसेन को ऑलरेडी एक जगह पे कैप्टन भी बता चुका हूँ। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम है। ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो मुझे कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा। फिर भी अगर आपको लगता है तो आप कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी ट्राई कर सकते हैं। तो I hope आप सबको मेरी दस टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर थोड़ा भी पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। और साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह किसको लिया गया। और एक दो टीमों के और स्क्रीनशॉट शेयर करने की भी पूरी कोशिश करूँगा, तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you और गुड बाय।